अफेयर्स में आपका स्वागत है। देखिए, आप हमारे चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को प्रेस कर लें ताकि आने वाले सभी वीडियो आपको मिलते रहें। देखिए, LEARN RPSC में आज का पहला सवाल है, राजस्थान में देश के नक्शे के आकार का क्या है। देखिए, पहला क्वेश्चन क्या है, राजस्थान में देश के नक्शे के आकार का पहला द्वादश ज्योतिर्लिंग मंदिर कहाँ बनाया जा रहा है? यानी कि राजस्थान के नक्शे के आकार का बारहवां ज्योतिर्लिंग कहाँ बनाया जा रहा है? भीलवाड़ा, जोधपुर, जयपुर और झुंझुनू। तो ये कहाँ पर बनाया जा रहा है? ये झुंझुनू के अंदर बनाया जा रहा है। दोस्तों, आपको याद रखना है, बारहवां ज्योतिर्लिंग यानी राजस्थान के आकार का कहाँ बनाया जा रहा है? झुंझुनू के अंदर बनाया जा रहा है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। देखिए क्या है, हाल हाल ही में सिरोही का कौन सा स्थापना दिवस मनाया गया? वह स्थापना दिवस है साथियों, यानी कि पाँच सौ निन्यानवा। सिरोही का कौन सा स्थापना दिवस मनाया गया हाल ही में? पाँच सौ निन्यानवा दिवस मनाया गया है। देखिए अगला क्या है, हाल ही में राजस्थानी काव्यकृति मीरा हजारा का लोकार्पण किया गया। किस, इसके रचनाकार कौन थे? यानी कि इसके रचना आपको मीरा हजारा का, मीरा हजारा का ना रचनाकार बताना। तो इसका रचनाकार थे श्रवण सिंह राजावत। कौन थे? श्रवण सिंह राजावत। देखिए अगला स्टेटमेंट क्या है, हाल ही में राजस्थान के किस रेलवे स्टेशन को ईट राइट स्टेशन का दर्जा दिया गया है? किसका? Eat right, eat right station, तो वो है गांधीनगर रेलवे स्टेशन। साथियों, आपको ये भी याद रखना है कि गांधीनगर रेलवे स्टेशन जयपुर है, जो ये पहला महिला रेलवे स्टेशन भी इसे ही घोषित किया गया है। यहाँ पर सारे कर्मचारी महिला हैं। अब देखिए अगला सवाल क्या है कि पुलिस विभाग द्वारा जिलेवार क्राइम रिकॉर्ड रैंकिंग में कौन सा जिला प्रथम स्थान पर है? देखिए किसमें क्राइम, क्राइम रिकॉर्ड की रैंकिंग में कौन सा जिला पहले स्थान पर है? उदयपुर, अजमेर, भीलवाड़ा या फिर जैसलमेर। तो वो हो जाएगा अपने भीलवाड़ा जिला है जो क्राइम रिकॉर्ड रैंकिंग में पहले स्थान पर है। देखिए अगला क्या है, नेक्स्ट, पृथ्वी दिवस, विश्व पृथ्वी दिवस पर राजस्थान वन विभाग द्वारा कितने राज्यों में नए कंजर्वेशन घोषित किए हैं? देखिए ऑप्शन ए है दो, बी है चार, तीन या फिर पाँच। तो कितने नए कंजर्वेशन घोषित किए हैं? तो तीन नए किए हैं। और वो तीन कौन कौन से हैं? खींचन फड़ौदी जो कि जोधपुर के अंदर है, सोरसेन बारह, जबकि हमीरगढ़ भीलवाड़ा, ये तीन नए कंजर्वेशन राजस्थान में बनाए गए हैं। Is the very most important. अगला क्या है, देखिए राजस्थान के किस जिले में खुली किताब के आकार का घाट बनाया जा रहा है? खुली किताब का बहुत ही महत्वपूर्ण सवाल है, कई एग्जामों में ये सवाल पूछ लिए जाते हैं करंट अफेयर से संबंधित। एक दो क्वेश्चन तो हमारी क्लास में से देखने को मिलेंगे आपको, और ये आगामी परीक्षाओं में आपके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण साबित होने वाले हैं ये क्वेश्चन। देखिए पहला ऑप्शन क्या है, जयपुर, अजमेर, कोटा या फिर भरतपुर। तो खुली किताब के आकार का घाट कहाँ बनाया जा रहा है? कोटा के अंदर बनाया जा रहा है साथियों, ये आपको याद रखना है। नेक्स्ट, केंद्रीय खाद्य प्रसंस्करण उद्योग मंत्रालय द्वारा दो दिवसीय श्री अन्न महोत्सव, कौन सा श्री अन्न महोत्सव का आयोजन कहाँ किया गया, ये आपको बताना है। देखिए शुष्क वन अनुसंधान संस्थान जिसे हम काजरी बोलते हैं, या फिर जोधपुर, केंद्रीय शुष्क क्षेत्र अनुसंधान संस्थान, केंद्रीय शुष्क क्षेत्र अनुसंधान संस्थान जोधपुर, केंद्रीय शुष्क बागवानी संस्थान बीकानेर, ये आपको याद रखना है। ये सारे संस्थान का, ये बीकानेर के अंदर है, ये जोधपुर के अंदर है, ये भी कहाँ है, जोधपुर के अंदर है, जयनारायण व्यास विश्वविद्यालय जोधपुर। तो यह बनाया मनाया गया था केंद्रीय शुष्क क्षेत्र अनुसंधान संस्थान, यानी कि ये बना <clears throat> कहाँ आयोजन किया गया इसका, काजरी के अंदर किया गया था, केंद्रीय शुष्क क्षेत्र अनुसंधान जोधपुर के अंदर। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, इन्हीं दिनों में अन्नपूर्ण फूड पैकेट योजना <clears throat> महंगाई राहत जो चलाई जा रहा है, इसका तहत ये कार्यक्रम चलाया जा रहा है। महंगाई के कारण सालाना कितनी राशि खर्च होने का अनुमान लगाया जा रहा है? देखिए सत्रह सौ करोड़ करोड़ या फिर सैंतालीस सौ करोड़, पचपन सौ करोड़ या फिर बीस हज़ार करोड़। तो इसका सही आंसर जाएगा सैंतालीस सौ करोड़ रुपए। कितने? सैंतालीस सौ करोड़ रुपए, ये आपको याद रखना है। ये अशोक गहलोत के द्वारा महंगाई राहत कार्यक्रम चलाया जा रहा है, जिसके तहत इतने खर्च का अनुमान लगाया जा रहा है अन्नपूर्ण फूड पैकेट योजना के तहत। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है आज का, प्रदेश का सबसे बड़ा सात फीट सुदर्शन चक्र, कितना? सात फीट सुदर्शन चक्र कहाँ स्थित है? जयपुर, चित्तौड़गढ़, नाथद्वारा या फिर झालावाड़। तो सात फीट सुदर्शन चक्र कहाँ स्थित है? जयपुर के अंदर स्थित है साथियों। देखिए साथियों क्लास पसंद आ रही है तो लाइक ज़रूर करें और वीडियो को अंत तक ज़रूर देखें ताकि आपको पूरा फ़ायदा मिले इस क्लास का। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, निम्नलिखित में से इन्हीं दिनों में देश का पहला कुर्जा कंजर्वेशन, अब है ना राजस्थान में कुर्जा, देखिए राजस्थान में कुर्जा कहाँ कहाँ आती है? देखिए कुर्जा आती है सोरसेन में भी आती है। देखिए साथियों कि निम्नलिखित में से इन्हीं दिनों में से पहला कुर्जा कंजर्वेशन रिजर्व क्षेत्र बनाया है। तो पहला कुर्जा कंजर्वेशन सोरसेन, अनूप सागर, फलोदी या फिर खींचन। तो इसका सही आंसर होगा खींचन। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये साथियों, आपको याद रखना है। पहला कुर्जा कंजर्वेशन बना दिया वो जो खींचन जोधपुर के अंदर बनाया गया। हाल ही में राजस्थान की महिला खिलाड़ी सलोनी मीणा ने नेपाल में स्वर्ण पदक हासिल किया है, इसका संबंध किस खेल से है? देखिए तैराकी, तीरंदाजी, कुश्ती या फिर ताइक्वांडो। ये सलोनी मीणा एक अलग ही नया खेल खेलती है जिसके बारे में किसी को पता नहीं है, वो है ताइक्वांडो। पता नहीं किस प्रकार का खेल है, जो इसका संबंध किससे है? ताइक्वांडो खेल से है।
देखिए अब आते हैं विगत परीक्षा में आए हुए क्वेश्चन, जिसके बारे में जो किसी न किसी आपको एग्जाम में देखने को मिलेंगे और इन क्वेश्चनों से आपको काफ़ी बेनिफिट फ़ायदा मिलने वाला है। देखिए पहला क्वेश्चन क्या है, मंडन किस दुर्ग का शिल्पी था? ये कनिष्ठ वैज्ञानिक सहायक परीक्षा 2019 के अंदर पूछा गया। तो मंडन देखिए चित्तौड़, अचलगढ़, कुंभलगढ़ या फिर गागरोन। तो ये कुंभलगढ़ किले का था। देखिए कुंभलगढ़ दुर्ग ये किसकी, देखिए कुंभलगढ़ किसकी, जरगा पहाड़ी पर बना हुआ है, ये आपको याद रखना है। ये किसने किसने बनवाया था? ये मंडन द्वारा अपनी पत्नी की याद में, अपनी पत्नी की याद में ये दुर्ग बनवाया गया था। तो इसका कौन था, मंडन किस दुर्ग का शिल्पी था? तो आपको याद रखना है कुंभलगढ़ दुर्ग का। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, बयाना दुर्ग में स्थित वरिक विष्णुवर्धन विजय स्तंभ, कौन सा? विष्णु वरिक विजय स्तंभ। ये है ना साथियों, ये राजस्थान का पहला विजय स्तंभ भी कहलाता है, राजस्थान का पहला विजय स्तंभ। देखिए स्तंभ किस काल का माना जाता है? देखिए मौर्य काल, मुगल काल, गुप्त काल या फिर सल्तनत काल। तो ये माना जाता है गुप्त काल का। देखिए प्राचीन नाम क्या क्या है आपको याद रखना है। देखिए इसके प्राचीन नाम आपको देखने को मिलेंगे, एक तो साणितपुर, इसे साणितपुर भी बोला जाता है, और इसका दूसरा नाम है बाणपुर। एक आता है इसका नाम श्रीपंत। ये तीनों नाम किसके हैं? बयाना दुर्ग के। ये देखिए बयाना दुर्ग गुप्त काल का दुर्ग माना गया है। देखिए इसमें क्या है कि ये अपनी दुर्भेद्यता, इसको कोई नहीं भेद पाया था। दुर्भेद्यता, दुर्भेद्यता के कारण इसे क्या कहा जाता है? विजयगढ़ या बादशाहगढ़ भी, विजयगढ़ या फिर इसे बादशाहगढ़ भी कहा जाता है। इस दुर्ग के बारे में आपको याद रखना है। ये दुर्भेद्यता देखिए ये बयाना भरतपुर के अंदर है। ये अपनी दुर्भेद्यता के कारण यानी कि ये विजयगढ़ और बादशाहगढ़ भी कहलाता है। इस दुर्ग में क्या है कि समुद्रगुप्त द्वारा खड़ा किया गया एक विजय स्तंभ है। किसके द्वारा? समुद्रगुप्त द्वारा ही। ये देखिए ये विष्णुवर्धन विजय स्तंभ किसके द्वारा खड़ा किया गया है? समुद्रगुप्त द्वारा, जिसे क्या बोलते हैं? भीमलाट। क्या बोला जाता है? भीमलाट। ये क्वेश्चन काफ़ी बार पूछा गया है। ये जो विजय स्तंभ खड़ा किया गया है समुद्रगुप्त द्वारा, इसे क्या कहा जाता है? भीमलाट कहा जाता है। और ये राजस्थान का पहला विजय स्तंभ है। देखिए चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है। देखिए राजस्थान के एकीकरण में भरतपुर धौलपुर रियासतों पर जनता की राय के लिए एक कमेटी का गठन किया गया। उस कमेटी में सम्मिलित नहीं था। देखिए वो कमेटी थी शंकर देव राय, देखिए कौन गठन किया गया, उसमें सम्मिलित कौन नहीं था। देखिए ये वो कमेटी का नाम था शंकर देव समिति, शंकर देव समिति। देखिए भरतपुर और धौलपुर, इसमें क्या था कि भरतपुर और धौलपुर, भरतपुर और धौलपुर तो मिलना चाहते थे उत्तर प्रदेश के अंदर, जबकि देखिए भरतपुर और धौलपुर तो मिलना चाहते थे उत्तर प्रदेश में, जबकि अलवर और करौली, अलवर और करौली ये थे अपने मत्स्य संघ के चारों जिले। देखिए अलवर, करौली, एक भरतपुर और धौलपुर। धौलपुर और करौली, सॉरी धौलपुर और भरतपुर तो मिलना चाहते थे उत्तर प्रदेश के अंदर, जबकि ये अलवर और करौली ये मिलना चाहते थे राजस्थान के अंदर। तो इसमें क्या हुआ कि इन दोनों के मध्य अब क्या कि विकट समस्या उत्पन्न हो गई, तो इसके लिए शंकर देव समिति का गठन किया गया। इस समिति में क्या थे कि दो और सदस्य थे। वो दो सदस्य कौन कौन थे? देखिए एक तो था प्रभुदयाल, एक था आर के सिद्धवा। तो इस क्वेश्चन के अंदर यही पूछा गया है कि वो कौन सा सदस्य नहीं था। एक तो शंकर देव खुद हो गया, एक आर के सिद्धवा और एक प्रभुदयाल। तो कौन सा नहीं था? एस एस जैन इस समिति का कोई सदस्य नहीं था। देखिए चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन के अंदर। देखिए आज़ादी के पूर्व नॉन रेल्यूट स्टेट ठिकाने, यानी कि आपको ठिकाने कौन कौन से थे? एक तो नीमराणा, एक कुशलगढ़ और एक लावा। तो इसके अंतर्गत ये तीनों है ना क्या थे, नॉन स्टेट वैल्यूड ठिकाने थे साथियों, ये आपको याद रखना है। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, पूर्व राजस्थान संघ का उद्घाटन 25 मार्च 1948 को किया गया। ये क्वेश्चन बहुत ही इंपॉर्टेंट है, डेट कभी कभी पूछ ली जाती है। का उद्घाटन किसके द्वारा किया गया? देखिए एन वी गाडगिल, जवाहरलाल नेहरू, सरदार पटेल या फिर शोभाराम कुमावत। देखिए ये था दूसरा चरण राजस्थान का, इसका उद्घाटन किया गया था एन वी गाडगिल द्वारा। देखिए इसके अंदर थे बांसवाड़ा, ये ये सम्मिलित करके बनाए गए थे बांसवाड़ा, बूंदी, डूंगरपुर, कोटा, एक था प्रतापगढ़ और एक था अपने टोंक किशनगढ़, टोंक किशनगढ़ और एक इसके अंदर मिलाया गया था ठिकाना जो था कुशलगढ़।
ये मिलके बना था क्या? पूर्व राजस्थान संघ। देखिए इसी में क्या हुआ कि साथियों इसमें प्रदेश के नाम से पहले राजस्थान पहली बार इसमें जोड़ा गया था प्रदेश में। ठीक है साथियों, प्रदेश में राजस्थान कब जोड़ा गया? राजस्थान पहली बार कब जोड़ा गया? पूर्वी राजस्थान संघ यानी कि दूसरे चरण में जोड़ा गया। देखिए इसके उद्घाटन करता तो थे एन वी गाडगिल और इसकी राजधानी किसे बनाई गई साथियों? राजधानी बनाई गई थी कोटा को। इसके राज प्रमुख कोटा के थे कौन? महाराव भीम सिंह। महाराव भीम सिंह इन्हें बनाया गया था राज प्रमुख, जबकि प्रधानमंत्री बनाए गए थे गोकुल लाल असावा जो थे शाहपुरा के। तो इस क्वेश्चन का आंसर सही होगा एन वी गाडगिल द्वारा। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है साथियों, विलय पत्र पर हस्ताक्षर करते समय किसने कहा था कि मैं अपने डेथ वारंट पर हस्ताक्षर कर रहा हूँ? तो ये साथियों कहा गए थे धौलपुर के, सॉरी बांसवाड़े के महारावल चंद्रवीर सिंह ने। तो इसका सही आंसर हो जाएगा बांसवाड़ा के महारावल चंद्रवीर सिंह ने। यह क्या है कि विलय होते समय पत्र पर हस्ताक्षर करते समय कहा था कि मैं अपने डेथ वारंट पर हस्ताक्षर कर रहा हूँ। चलो साथियों नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है कि राजस्थान की एकीकरण की प्रक्रिया के समय मत्स्य संघ की वार्षिक आय कितनी थी? देखिए छब्बीस लाख, एक सौ चौरासी लाख, एक सौ नब्बे लाख या फिर तीन सौ चौबीस लाख। तो इसकी आय थी साथियों एक सौ चौरासी लाख रुपए, जबकि इसका क्षेत्रफल था साथियों कितना? इसका क्षेत्रफल था साथियों बारह हजार वर्ग किलोमीटर, यह आपको याद रखना। तो इसका सही आंसर जाएगा एक सौ चौरासी लाख रुपए। नेक्स्ट क्वेश्चन, राजस्थान की किस रियासत को पंडित जवाहरलाल ने विश्व का आठवां आश्चर्य कहा है? तो देखिए बीकानेर, झालावाड़, कोटा और जैसलमेर। तो इसका सही आंसर होगा जैसलमेर साथियों। देखिए जैसलमेर पंडित जवाहरलाल नेहरू ने क्यों कहा था? देखिए जैसलमेर के आवागमन के लिए है ना कठिन मार्ग है, आबादी यहाँ पर क्या है, विरलता है, यहाँ पर आबादी बहुत कम रहती है। और ये है ना प्रजामंडल में भी इनका कुछ योगदान नहीं था जैसलमेर का, कोई भी यहाँ से कोई बड़ा नेता नहीं आए थे। और ये राजस्थान का अंडमान निकोबार कहलाता है। जैसलमेर को ही हम क्या कहते हैं, राजस्थान का अंडमान निकोबार कहा जाता है। ये इसीलिए कहा जाता है कि यहाँ पर बहुत ही जनसंख्या कम रहती है, इसलिए इसे राजस्थान का अंडमान निकोबार भी कहा जाता है। देखिए राजस्थान जैसलमेर राजस्थान की वह पिछड़ी रियासत थी जिसमें जवाहरलाल नेहरू ने विश्व का आठवां आश्चर्य कहा था। ये आपको याद रखना है दोस्तों।
देखिए किस लोक देवता की पत्नी सती नहीं हुई थी? हड़बूजी, गोगा जी, तेजा जी, बाबू जी। वो कौन थे साथियों? हड़बू जी, जिसकी पत्नी सती नहीं हुई थी। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है साथियों, काफ़ी एग्जामों में ये क्वेश्चन पूछा जा चुका है। देखिए अगला क्वेश्चन, बंगेटी बंगेटी किस संत का पवित्र स्थल है? लाइब्रेरियन 2021 के अंदर ये क्वेश्चन पूछा गया है। देखिए देवनारायण जी, जाम्भोजी, हरिदास जी, हड़बू जी। तो साथियों बंगेटी गांव जोधपुर ये किसकी है? हड़बू जी का पवित्र स्थल माना जाता है। तो सही आंसर हड़बू जी। अब देखिए आज का लास्ट क्वेश्चन क्या है? पाली जिले के बिराटिया खुर्द में भरने वाला मेला किससे संबंधित है? आयुर्वेद व्याख्याता 2021 के अंदर जो देखिए पाली के बिराटिया खुर्द जिले में रामदेव जी का मेला भरता है। तो इसे देखिए भूरिया बाबा, दरियाव जी, रामदेव जी या फिर खेतेश्वर। देखिए बिराटिया खुर्द के अंदर रामदेव जी का भव्य मेला भरता है। इस तरीके से साथियों ये क्वेश्चन थे पूरे जो मैंने आपको बताए। अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करें, शेयर करें और कमेंट करना ना भूलें, और हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें ताकि आने वाले सभी वीडियो आपको मिलता रहे। धन्यवाद साथियों, मिलते हैं अगले वीडियो के अंदर।